ये गाइस विल्कम बेक टोवर यूटूब चैनल टेकनिकल अलवर तो आज गी इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाला है कि आप अपने ट्विटर अकाउंट पर फॉलोवार्स कैसे इंक्रीज कर सकते हो वो भी रियल एंड एक्टिव कैसे करना है पूरा का पूरा प्रोसे सबस्थर पहले आपको मिल सके तो विडाउट एनी वर्ष टाइम कर लेते वीडियो को स्टार्ट तो इसके लिए आपको क्या करना होगा मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक पर क्लिक कर लेना है आप जैसे लिंक पर क्लिक करोगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे जिसका नाम X1 SMM Panel है X1 SMM Panel में आने के बाद सबसर पहले यहाँ पर आपको अपना अकाउंट करेट करना है अकाउंट को क्रेट करने के लिए आपको साइन अप वाले उप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस परकार का पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एक यूजर नेम बना लेना है यूजर नेम में आप अपने नेम को small letters में लिख सकते है इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी एक email id डालनी है आप जो भी email id डालो वो valid email id होनी चाहिए जिससे अगर आप अविश्य में password भूल जाते हो तो easily forget कर पाओ इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक password बना लेना है आप जो भी password फिल करो सेम का सेम password आपको confirm password में डाल लेना है इसके बाद आपको यहाँ पर I am not robot पर click करने के बाद है आपको sign up वाला option देखने को मिलेगा आपको इस पर click कर लेना है इतना करने के बाद आपका account है वो बनके ready हो जाएगा मेरा पहले ही एक account बना हुआ है तो मैं उसको यहाँ से login कर लेता हूं login करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेश शो हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हो अभी के time पे मेरे 1081 रुपए account balance है जब आप first time visit करोगे त जैसे आप इस पर click करोगे तो यह आपको एक option देखने को मिलेगा add fund का आपको आपको add fund वाले option पर क्लिक कर लेना है जैसे आप add fund पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर थोड़ा वेट करना है तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाएगा आपको क्या करना है सबसे पहले आपको QR कोड का स्क्रीन सॉट ले लेना है इसक्रिंस ओड लेने के बाद आपको फॉन पर या पे टियम अप्लिकेशन को उपन कर लेना है यह दोनों ही सपोर्ट करता है तो मैं यासे फॉन पर अप्लिकेशन को ऊपन करने के बाद यहां पर देख सकते हो आपको एक option मिलेगा QR code का आपको QR code वाले option पर click कर लेना याँसे आप QR code वाले option पर click करोगे तो यहाँ से आपको अपने QR code को select कर लेना है QR code को sarraan करने के बाद यहाँ पर आपको amount फिल करना है कितने रुपे आप pay करना चाहते हो then sender इसके बाद आपको यहां पर पेमेंट को कर देना है तो यहां पर देख सकते हो जो मेरा पेमेंट हो यहां पर सक्षेजबुली हो चुका है इसके बाद आपको यहां पर व्यू डिटेल पर क्लिक कर लेना है जैसे आप व्यू डिटेल पर क्लिक करोगे तो यहां पर आपको ट रुपए आपने प्रे किये हैं तो। मैंने बुल कर लेता हूं इसके बाद यहा पर आपको नीचे एक और प्सप्र क्ली करीना है। च क्लिक करने के बाद आपको एक बड पर कौ रिपरेस्ट कर ले। कर लेना है। Histories को रिफ रिपरेस्ज करने के बाद आप देख को एक option देखने को मिलेगा नियू order का हमको यापन नियू order वाले option पर क्लिक कर लेना है जैसे हम नियू order पर क्लिक करेंगे तो हमको कुछ इस परकार का इंटरफेश यो हो जाएगा यहाँ पर हमको एक option देखने को को मिलेगा category का आपको category वाले option पर क्लिक कर लेना है जैसे आप category वाले option पर क्लिक करोगे तो यहां पर देख सकते हूं आपको बहुत सारी services देखने को मिल जाती है like instagram, whatsapp, facebook, twitter, snapchat, सभी services आपको देखने को मिल जाती है लेकिन हम आज ही कैसे twitter followers increase करने वाल है तो मैं आज ही कैसे twitter followers वाली service को select कर लेता हूं इसके बाद नीचे आपको एक option देखने को मिलेगा services का आपको services वाले option पर क्लिक कर लेना है जैसे आप services वाला option पर क्लिक करोगे तो यहां पर आपको अपने budget का according services ले लेनी है तो मैं आसे यह वाली service को select कर लेता हूं इसके बाद यहां पर आपको आप पर profile वाला icon पर click कर लेना है जैसे आप profile वाला icon पर click करोगे तो यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा profile का आपको इस पर click कर लेना है जैसे आप profile पर click करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आपको एक option मिलेगा three dot का आपको three dot पर click कर लेना है जैसे आप three dot पर click करोगे आपको यहां पर share वाल उप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर click कर लेना है, जैसे आप share वाल उप्शन पर click करोगे, आपको यहां से link को copy कर लेना है, link को copy करने के बाद आपको फिर से website में आ जाना है, website में आने के बाद यहां पर आपको link को paste कर देना है, इसके बाद य यहाँ पर देख सकते हो जो मेरा order है वो सक्षी फुली लग चुका है अब हमारे order का status देखने के लिए क्या करना होगा हमको यहाँ पर three dot वाला option देखने को मिलेगा हमको इस पर click कर लेना है जैसे हम इस पर click करेंगे यहाँ पर हमको एक option देखने को मिल जाएगा order history हमको order history पर क्लिक कर लेना है order history पर click करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो जो हमारा यह वाला order है और यह वाला order है यह पैंडिंग में है बाकी order हमारे यहाँ पर complete हो चुके है तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने twitter account पर followers increase कर सकते हो अगर दोस्तों आपको fund को add करने में कोई भी problem आत जरूर कीजिएगा मैं मिलता हूं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ सब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम